नमस्कार, शुक्र। कैसे पहचानेंगे हमारी कुंडली में शुक्र मजबूत है या गड़बड़ है? शुक्र ऐसा ग्रह है जो जीवन में आनंद देता है। शुक्रवार के दिन सफ़ेद या चमकदार कपड़े पहनना चाहिए। उसके बाद देवी को, यानी कि आप दुर्गा मैया को, काली मैया को या फिर लक्ष्मी मैया को आप जिन्हें चाहें सफ़ेद फूल अर्पित कीजिए। आपकी कुंडली का शुक्र मजबूत होगा। शुक्र की हमारे जीवन में भूमिका क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है? देखिए, शुक्र को ज्योतिष में गुरु का दर्जा प्राप्त है। शुक्र को दैत्य गुरु कहते हैं। शुक्र को मंत्रणा का और ज्ञान का स्वामी मानते हैं। स्त्री हो या पुरुष, दोनों के आपसी संबंधों के लिए शुक्र जिम्मेदार होता है। शुक्र से वैभव, ऐश्वर्य दोनों ही प्राप्त होता है। बिना शुक्र के ना तो वैवाहिक सुख मिलता है और ना किसी तरह का सुख प्राप्त होता है। अन्य ग्रह सुविधा तो प्रदान कर देंगे, लेकिन सुख नहीं दे पाएंगे। सुख के लिए शुक्र ही को मनाना होगा या वही देंगे। यानी जीवन में सुख चाहिए तो शुक्र को बेहतर करना जरूरी है। अब हम कैसे पहचानेंगे कि हमारी कुंडली में शुक्र कमजोर है या मजबूत है? इसके लक्षण क्या हैं? पहले हम बताते हैं, शुक्र अगर कमजोर हो तो व्यक्ति बिल्कुल भी आकर्षक नहीं होता है। ना तो रूप रंग से आकर्षक होता है और ना ही परिधान से आकर्षक होता है। व्यक्ति बहुत साफ सुथरा और अच्छे तरीके से भी नहीं रहता है। व्यक्ति सुविधा जीवन में कितनी भी जुटा ले, लेकिन सुख उनको नहीं मिलता है। अगर किसी पुरुष का शुक्र खराब हो तो उसे स्त्री का सुख कभी नहीं मिलता है। साथ ही व्यक्ति के दाम्पत्य जीवन में लाख प्रयास करके भी सुख प्राप्त नहीं हो सकता है। ऐसे व्यक्ति ज़्यादातर काम भाव और प्रदर्शन में ही लिप्त रहते हैं जब शुक्र कमज़ोर होता है। दिखावे की कोशिश करते हैं लेकिन सफलता नहीं मिलता है। शुक्र मजबूत हो तो उसके क्या लक्षण है, अब इसे जानिए आप। शुक्र मजबूत होने से व्यक्ति बहुत आकर्षक होता है। साधारण दिखने में भले ही हो, पर उनका व्यवहार स्वभाव अद्भुत होता है। ऐसे लोगों को बहुत नाम और यश प्राप्त होता है। आमतौर पर मीडिया, कला या फिर ग्लैमर वर्ल्ड में दिखाई देते हैं शुक्र प्रधान व्यक्ति या जिनकी कुंडली में शुक्र मजबूत है। ऐसे लोगों को स्त्रियों से बहुत सम्मान मिलता है और दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहता है, सुखद होता है। शुक्र मजबूत होने से नींद बहुत अच्छी आती है और सोने में तेज होते हैं ये। इनको जीवन में सुख और सुविधा बहुत आसानी से मिल जाती है। अब जिनका शुक्र कमज़ोर है वो क्या करें, शुक्र को बेहतर कैसे करें? अगर लक्षण बता रहे हैं कि आपकी कुंडली में शुक्र कमज़ोर हैं तो सबसे पहला तो आप शुक्र के मंत्रों का भोर में जप करें, अर्ली मॉर्निंग सूर्योदय से पहले। मंत्र होगा ओम सुं शुक्राय नमः या फिर फिर से हम आपको रिपीट कर दें, ओम सुं शुक्राय नमः। या एक और मंत्र है, ओम द्रांग द्रिंग द्रोंग सह शुक्राय नमः। ओम द्रांग द्रिंग द्रोंग सह शुक्राय नमः। इसका आप जप कीजिए, कम से कम एक माला यानी 108 बार तो ज़रूर कीजिए। आप हल्की सुगंध वाला इत्र नियमित रूप से खुद लगाइए। साफ सुथरा और अनुशासित जीवन बिताइए। सुबह सुबह आप मिश्री का सेवन जरूर कीजिए, यानी कि पहला जो आहार होगा वो मिश्री एक दाना ही सही आप मुंह में ज़रूर लीजिए। आप दोपहर के भोजन में दही ज़रूर खाइए, इससे शुक्र मजबूत होता है। इसके साथ ही आप सफ़ेद रंग और गुलाबी रंग का खूब प्रयोग करें। महिलाओं और बच्चों के साथ व्यवहार अच्छा रखें, आपको काफ़ी फ़ायदा होगा और शुक्र मजबूत करने में सहायता मिलेगा। अगर शुक्र खराब है, गड़बड़ है और आपकी शादी होने में दिक्कतें आ रही है तो अगर आप पुरुष हैं और विवाह होने में बाधा आ रही है तो आप एक सफ़ेद अमेरिकन डायमंड चांदी की अंगूठी में बनवा लें और इसे शुक्रवार की शाम में दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में धारण कीजिए। आपका विवाह शीघ्र हो जाएगा, क्योंकि इससे शुक्र मजबूत होता है और बुध क्षेत्र को मजबूत करने में भी सहायता मिलता है, क्योंकि कनिष्ठा उंगली के नीचे बुध पर्वत है और वो विवाह का भी कारक है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद। फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में और भी जानकारी।